Hello friends, welcome to my YouTube channel SKG SAMANYA GYAN। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। हिस्ट्री वाली सीरीज में आज हम छोटा सा वीडियो लेकर आए हैं, ठीक है, Post Gupta Period, गुप्तोत्तर काल, और इसमें हम पुष्यभूति वंश के बारे में ही मेनली पढ़ेंगे, Harshwardhan के बारे में, ठीक है। तो शुरू करते हैं पुष्यभूति वंश, ठीक है। तो जब गुप्त साम्राज्य का अंत हुआ लगभग हूणों के आक्रमण से, तो उसके बाद भारत, खासतौर पे नॉर्थ इंडिया और जो मध्य भारत है उस पे जो है जो साम्राज्य उभर कर आया है वो था पुष्यभूति साम्राज्य, ठीक है, Harshwardhan. और इसने लगभग 606 से लेकर छह सौ सैंतालीस एडी तक जो है Harshwardhan ने जो है वो शासन किया। खासतौर पे Harshwardhan की बात करें 606 में जो है, ठीक है, इसका जो है वो राज्य अभिषेक हुआ, ठीक है। तो Harshwardhan की जो राजधानी थी वो थानेश्वर थी, जिसे बाद में Harshwardhan ने कन्नौज में जो है वो स्थानांतरित कर दिया, यूपी में है कन्नौज, ठीक है। हर्ष के तीन नाटकों के बारे में पूछा जाता है, वो बहुत अच्छा लेखक था, ठीक है, और ठीक है, तो उसने तीन नाटक लिखे थे, नागनंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका, ठीक है। इसके अलावा Harshwardhan के दरबार में बाणभट्ट था, और बाणभट्ट की दो किताबें, हर्षचरित जो कि हर्ष के ऊपर लिखी गई थी, उसकी जीवनी के ऊपर और जीवन के ऊपर, और कादम्बरी, ये बहुत फेमस है, कई बार क्वेश्चन भी पूछा जाता है कादम्बरी किसकी पुस्तक है, बाणभट्ट की है। हर्षचरित किसकी पुस्तक है, बाणभट्ट की है। और बाणभट्ट किसके दरबार में था, ठीक है, किसका दरबारी था, तो वो Harshwardhan का दरबारी था। और Harshwardhan खुद बहुत अच्छा लेखक था, उसने तीन नाटक नागनंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका लिखे हैं। और एक क्वेश्चन और बहुत बार एग्जाम में आता है, वो आता है ह्वेनसांग के बारे में, ठीक है। ह्वेनसांग जो था वो भी चीनी यात्री था फाहियान की तरह। फाहियान तो आया था, ठीक है, 399 से 412 एडी के बीच में चंद्रगुप्त सेकंड के दरबार में। लेकिन ह्वेनसांग जो था वो आपको याद होगा 637, हमने बात की ना Harshwardhan की, 606 से 647 तक उसने राज किया। 637 के आसपास वो कुल्लू के और हिमाचल की भी यात्रा की थी ह्वेनसांग ने, ठीक है। और ह्वेनसांग ने जो किताब लिखी थी उसका नाम था सी यू की, ठीक है। तो ह्वेनसांग क्वेश्चन ये आता है कि ह्वेनसांग ने किसके दरबार में जो है वो या किसके शासनकाल में जो है वो भारत की यात्रा की थी, तो वो था Harshwardhan, ठीक है। तो Harshwardhan के दरबार में भी आया था वो, ठीक है, और उसके शासनकाल में जो है उसने जो है वो भारत की यात्रा की थी चीनी यात्री ह्वेनसांग। और वो बौद्ध धर्म का प्रचार करता था, और Harshwardhan भी जो था वो बौद्ध धर्म का, Harshwardhan ने बहुत ज्यादा संरक्षण दे रखा था बौद्ध धर्म को, ठीक है। और इसके अलावा पुलकेशिन सेकंड ने के ऐहोल जो अभिलेख हैं उससे भी हमें पता लगता है कि Harshwardhan के नर्मदा तट पे चालुक्य शासक से पराजित होने का उल्लेख है, ठीक है। तो पुलकेशिन सेकंड जो चाल-, चालुक्य शासक था उसने Harshwardhan को पराजित भी किया था। अब हम क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं।
ह्वेनसांग जो है, जिसने सी यू की पुस्तक लिखी है, वो किसके शासनकाल में जो है वो भारत आया था? तो Harshwardhan. बहुत बार, सैकड़ों बार ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, इसलिए ये नहीं आपने भूलना। ह्वेनसांग Harshwardhan और फाहियान चंद्रगुप्त सेकंड, ठीक है, और मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। Harshwardhan की राजधानी कहाँ पे थी? ठीक है, Harshwardhan की राजधानी जो है वो बाद में कन्नौज एस्टेब्लिश हो गई थी, ठीक है। संस्कृत नाटक रत्नावली के लेखक कौन है? तो तीन नाटक लिखे थे उन्होंने, ठीक है, तो उसमें से एक नाटक का नाम था रत्नावली, वो किसने दी थी? Harshwardhan ने खुद लिखी थी, खुद ही रचना की थी। नागनंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका, ये तीन नाटक हैं। हेन स्वांग जो है वो भारत में लगभग कितने सालों तक रहा? पंद्रह वर्ष तक रहा। और चीनी यात्री हेन स्वांग ने किस वर्ष भारत की यात्रा की थी? छह सौ उनतीस बीसी में, ठीक है, आया था और लगभग पंद्रह वर्षों तक जो है छह सौ चौवालीस एडी तक जो है, बीसी, ये थोड़ा बीसी लिखा हुआ है, ये गलत है, ये एडी है, ठीक है। छह सौ उनतीस से छह सौ चौवालीस एडी तक जो है वो भारत में उसने यात्रा की। अगर हम क्वेश्चन आंसर देखें तो प्रियदर्शिका किसकी पुस्तक है? Harshwardhan की है। हर्ष के दौरान किस विश्वविद्यालय की उन्नति हुई? तो तक्षशिला यूनिवर्सिटी का काफी जो है वो उसकी उन्नति हुई थी, ठीक है। और प्राचीन भारत में किस राजा ने रत्नावली, प्रियदर्शिका और नागनंद नामक तीन नाटक लिखे? तो हर्ष ने लिखे थे। तो ये छोटा सा वीडियो था गुप्तोत्तर काल में, खास तौर पे Harshwardhan के बारे में था ये जो भी था, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है वो भारतीय दर्शन यानी इंडियन फिलोसफी के बारे में पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। धन्यवाद, thank you.